Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं combined technical service exam के बारे में। जिन लोगों ने हवलदार इंस्ट्रक्टर के पद पर फॉर्म फिल किया होगा, ये वीडियो उनके लिए बहुत ही यूज़फुल है। इससे रिलेटेड कुछ कमेंट्स भी आए थे कि आपको ट्रेड से संबंधित कुछ जानकारी दी जाए। तो मैं आपको बता दूँ कि जितने लोगों ने भी इसमें फॉर्म फिल किए हों, भले ही वो अलग अलग ट्रेड से फॉर्म फिल किए होंगे, लेकिन उन सभी लोगों में कुछ कॉमन सब्जेक्ट हैं जो सभी को पढ़ना है। जैसे आपकी हिंदी आनी है, रीजनिंग है और जीके का पोर्शन है, ये सभी सबके लिए कॉमन है। थर्टी फाइव प्रश्न जो आपके बचते हैं हवलदार इंस्ट्रक्टर से रिलेटेड ट्रेड से आएँगे, मतलब जिनका जो पद होगा उसके अनुसार ट्रेड से थर्टी फाइव प्रश्न आएँगे। तो यहाँ पे हम बात करेंगे हवलदार इंस्ट्रक्टर के पद के जो आपके पैंतीस प्रश्न आने वाले हैं, कहाँ से आ सकते हैं। देखिए, जो इनके दिया गया है सिलेबस में मैक्सिमम पॉलिटी से दिया गया है और आपको जो जीके की सीरीज़ प्रोवाइड करी जा रही है चैनल पे, आपको रेगुलर नहीं आता है, वो जब भी आए आप उसे देख सकते हैं, उससे आपकी तैयारी और भी स्ट्रांग हो सकती है। यदि आपके पास पहले से कोई मटेरियल है तो आप उसी से रिवीजन करिए, फिर आपको पढ़ने की नहीं ज़रूरत है। और इससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ अपडेट आएगी तो आपको बता दिया जाएगा। और रही बात एग्ज़ाम की, तो कुछ लोग इसलिए भी नहीं पढ़ रहे हैं कि एग्ज़ाम इतने दिनों से पोस्टपोन हो रहा है, पता नहीं होगा या नहीं होगा। तो देखिए, एग्ज़ाम तो होंगे, लेकिन ये तो नहीं पता है कि आपका कल होगा या कब होगा ये, लेकिन इतना पता है आपका एग्ज़ाम जल्द ही कराएँगे, क्योंकि 2016 का भी आपने देखा होगा कि जूनियर असिस्टेंट का फाइनल रिज़ल्ट 2016 का क्लियर हुआ है। और आगामी वर्षों में चूँकि चुनाव होने के कारण इन लोगों को हो सकता है जल्दी कराना हो, क्योंकि पिछला जो पेंडिंग है, यदि इनका उनको इसका एग्ज़ाम नहीं कराना होता तो बहुत सारी ऐसी वैकेंसी है जो कि शुरू में आई और वहीं पे ख़त्म हो गई, किसी को पता ही नहीं चला। जैसे अनुदेशक की आई थी आईटीआई से रिलेटेड एक वैकेंसी 2016 की ही है, उसका कब पेपर ही नहीं हुआ, कब ज्वाइनिंग हुई, उसका कुछ भी नहीं पता चला डेटा। तो इसी प्रकार से अगर इसको ना कराना होता तो आपका ये एग्ज़ाम पहली बात तो कई बार पोस्टपोन हुआ है और ये दोबारा से आपका सिलेबस जारी किया गया है। तो इस उम्मीद में रहिए कि आपका एग्ज़ाम हो सकता है और जल्द ही होगा। और जो आपके कॉमन सब्जेक्ट हैं वो आप पढ़िए, क्योंकि अगर आप उसे पढ़ते हैं तो आप कोई भी और एग्ज़ाम देंगे तो उसके लिए बेनिफिट होगा। आप इसके लिए अलग से कुछ आपको बहुत पढ़ने की नहीं ज़रूरत है, क्योंकि आपने देखा है जैसे अब अब इसमें हवलदार इंस्ट्रक्टर की बात करें या कोई अन्य पद, अधिकतर बच्चों ने, अधिकतर कैंडिडेट जो हैं वो है आपके सहायक, कनिष्ठ सहायक के पद के लिए, लैब असिस्टेंट की पद के लिए हैं, फॉरेंसिक लैब में है। तो आप देखेंगे कि उसमें ज़्यादा कैंडिडेट है, उसमें साइंस का वेटेज ज़्यादा है। आपको जो सीरीज़ प्रोवाइड करी जाती है वो जीके से संबंधित होती है, साइंस से संबंधित होती है, यदि आप उन सबको देखेंगे भी तो आपको अलग जो अभी एग्ज़ाम मान लीजिए आपके होने वाले होंगे उसमें आपको काम आएगा। जीके तो कुछ ऐसा होता नहीं ना, स्पेशली बनाया गया होता है कि इस एग्ज़ाम के लिए आपको यही पढ़ना है, फिर अगले एग्ज़ाम में बदल जाएगा। बदलता नहीं है, बस उसका लेवल चेंज होता है। अगर आप ग्रुप डी लेवल का एग्ज़ाम देंगे तो लेवल थोड़ा सा डाउन होता है एग्ज़ाम का, मतलब क्वेश्चन पेपर का, और इसी प्रकार से सब होते हैं। तो आइए हम इसमें इस ट्रेड से संबंधित कुछ पॉइंट को देखें कि कहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं। तो देखिए, पहला इसमें दिया हुआ है मूल विधि एवं संविधान, भारतीय संविधान का सामान्य ज्ञान, संविधान का उद्देश्य। अगला है मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य, संसदीय व्यवस्था, केंद्रीय एवं प्रादेशिक सरकारों का निर्माण एवं उनके अधिकारों का निर्धारण, कानून बनाने का अधिकार, संविधान संशोधन की प्रक्रिया एवं सीमाएं, सांसदों के चुनाव की प्रक्रिया, रिट व्यवस्था। रिट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। रिट पांच प्रकार के होते हैं, आपको पता होगा, अनुच्छेद 32 में है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट दोनों जारी करते हैं, लेकिन इसमें जो है हाई कोर्ट इससे ज़्यादा सुपीरियर हो जाता है। आप इसको डिटेल पढ़िएगा, हो सकता है इसमें आपको कुछ इससे रिट से संबंधित आपको मैं कुछ वीडियो बाद में प्रोवाइड करूँगी। वैसे ये तो नॉर्मल आपका जीके से रिलेटेड प्रश्न है, तो इस सब आपको प्रोवाइड करे जाएंगे। संवैधानिक अनुसूचियां, राष्ट्रीय संघीय एवं प्रादेशिक न्याय पालिकाओं का गठन, अखिल भारतीय सेवाएं एवं उनके चयन पद्धति आदि के विषय में सामान्य ज्ञान। ये सब देख रहे हैं आप सब लोग। यदि कोई एग्ज़ाम देते होंगे आप सबको अच्छे से पता होगा कि ये सारी चीज़ें आपकी पॉलिटी की ही हैं और ये सब आप लोग जहाँ पर भी जीके का प्रश्न आता है वहाँ से इसमें प्रश्न बनते हैं। सामाजिक विधियों का सामान्य ज्ञान, महिलाओं, बच्चों, अनुसूचित जातियों की समस्याओं आदि को संरक्षण देने संबंधी विधिक प्राविधान, यातायात नियमों, पर्यावरण संरक्षण, वन्य जीव संरक्षण, मानवाधिकार संरक्षण, साइबर अपराध, जनसूचना का अधिकार, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, जन जनहित याचिका, अपराध दंड के सिद्धांत, नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत, आत्मरक्षा का अधिकार संबंधी कानून तथा एनडीआरएफ और एंड एसडीआरएफ संबंधी विषयों से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आपने देखा मैक्सिमम इसके टोटल क्वेश्चन आपके आपको मिल जाएंगे पॉलिटी से संबंधित, ठीक है ना। तो आपको ये सब वीडियो प्रोवाइड करी जाती है, इसमें तो आप अच्छा करिए ही, बाकी जो आपके तीन सेक्टर दिए गए हैं, चार पार्ट में पूरा डिवाइड है आपका पेपर। चौथे में है ये आपका ट्रेड का है, बाकी तीन पार्ट में हिंदी है, दूसरे में आपका जीके है, तीसरे में आपकी रीजनिंग है। ये सब प्रश्न बनेंगे। तो आप सब लोग अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और इससे संबंधित यदि आपकी कोई क्वेरी होगी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और इससे नया अपडेट जैसे ही आएगा आपको बता दिया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही था, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।